हेलो दोस्तों, Coal india का लेटेस्ट रिव्यू हम 2023 में करने वाले हैं और यहां पर हम चार चीजों पर फोकस करेंगे। बिजनेस, फाइनेंशियल्स, कोल सेक्टर को समझेंगे और फाइनल डिविडेंड के बारे में डिटेल्स हम समझने वाले हैं दोस्तों। सबसे पहले प्रोडक्शन का आंकड़ा आपके सामने मैं रखता हूं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, पिछले साल अप्रैल से जून महीना कोयले का प्रोडक्शन आप देखेंगे 159.7 मिलियन टन हुआ था और इस बार आप देखेंगे 175.4 मिलियन टन हुआ है, मतलब बढ़ा है और जितना बढ़े उतना अच्छा है, लेकिन प्रोडक्शन एक स्टोरी है। दूसरी स्टोरी ये होती है कि कितना ऑफटेक हुआ है। पिटहेड में तो कोयला पड़ा रहता है, लेकिन वो कितना कोयला बाहर गया है, जितना बाहर जाए उतना अच्छा होता है। तो जैसे पिछले साल बहुत ही अच्छा हुआ था, 177.4 मिलियन टन कोयला ऑफटेक हुआ था। इस बार देखेंगे और अच्छा हुआ है, 186.95 मिलियन टन। तो एक स्ट्रॉन्ग नंबर्स हमको प्रोडक्शन के नंबर्स, ऑफटेक के नंबर्स हमको आते हुए दिख रहे हैं दोस्तों। अब देखिए सेल्स के बारे में बात करते हैं। पिछली बार 32,497 करोड़ का सेल्स हुआ था, इस बार देखिए थोड़ा सा सेल्स इंक्रीज हुआ है 33,072 करोड़ का। और ये मैं किसकी बात कर रहा हूं, अप्रैल से जून 2023 को, ठीक है, ये जो जिसके तिमाही के जो रिजल्ट आए हैं उसकी बात कर रहे हैं। लेकिन आप Profit में देखेंगे एक इंपैक्ट आया है। पिछली बार Profit देखिए 8,834 करोड़ का Profit था, इस बार 7,941 करोड़ का Profit है। अब इसको हमारे लिए समझना जरूरी हो जाता है और जैसे कि हर बार मैं आपको डेटा के माध्यम से समझाता हूं, सिंपल करके, सिंपल करके फिर से मैं आपको समझाता हूं। तो देखिए, जब हम कोयले की बात करते हैं तो Coal india जैसे कोयला बेचते हैं तो उसके दो तरीके होते हैं। एक होती है फ्यूल सप्लाई एग्रीमेंट, जो दो, दो पार्टी के बीच में ऑलरेडी एक एग्रीमेंट हुआ रहता है। वहां पर Coal india को कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ता है या बहुत बड़ा प्रॉफिट्स नहीं होते हैं, ठीक है। एक जैसे पिछले साल ही आप देखेंगे पर टन कुछ 1442 रुपीस का उनको रियलाइजेशन हो रहा। जो दूसरा तरीका होता है वो होता है ई ऑक्शन। ई ऑक्शन में बहुत सारे पार्टिसिपेंट होते हैं, यहां पर प्राइस डिस्कवरी भी होती है, वहां पर Coal india को अच्छा फायदा हो जाता है। वहां पर जैसे पिछले साल देखिए क्लोज टू 4340 रुपीस पर टन कोयला जब उन्होंने बेचा तो रियलाइजेशन हुआ था। और पिछली बार अगर आप देखेंगे लगभग उन्होंने जो कोयला बेचा था, नेट सेल्स उन्होंने देखे 31,262 करोड़ की की थी, तो क्लोज टू 30% उन्होंने ई ऑक्शन से कमाया था, जो भी सेल्स किया था क्लोज टू 30% ई ऑक्शन से सेल्स किया था और 70% उन्होंने एफएसए जो फ्यूल सप्लाई एग्रीमेंट है उससे किया था। और हमको पता ही है कि पिछली बार कितना अच्छा Profit भी हुआ था। इस बार आप देखेंगे नंबर्स चेंज हुए हैं। आप एफएसए की बात करेंगे थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है 1536 पर टन, लेकिन जो ई ऑक्शन था 4340 रुपीस था पर टन, इस बार देखिए 3740 रुपीस पर टन। ग्लोबल मार्केट में कोयले के प्राइस गिरे हैं। पिछले साल कोयला का प्राइस ज्यादा था, जो यूक्रेन रशिया युद्ध हुआ था तो कमोडिटी प्राइस कैसे बढ़ गई थी, ऑयल का प्राइस बढ़ गया था, बाकी भी कमोडिटी के प्राइस बढ़े थे, तो कोयले का भी प्राइस बढ़ा था। तो इस बार कोयले का प्राइस कम हुआ है, तो ई ऑक्शन में वो रियलाइजेशन उनको नहीं मिला जो पिछली बार मिला था। अच्छा, थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से जो रॉ कोल है, जिनका जो सेल्स है, उसका मैंने आंकड़ा आपको मैंने बताया था। तो इस बार आप देखेंगे क्लोज टू 20% ई ऑक्शन हो गया है।
पिछली बार कितना था? 30 परसेंट, सौ में 30 ई ऑक्शन से बिकता था, 70 एफएसए से बिकता था। इस बार 20 ई ऑक्शन से बिक रहा है और ई ऑक्शन का थोड़ा मार्जिन भी ज्यादा रहता है और एफएसए में मार्जिन भी कम रहता है, लेकिन वो 80 परसेंट बिका है, तो इसके कारण से इंपैक्ट हुआ है। तो क्या इसमें घबराने की जरूरत है? नहीं, ये एक बिजनेस का प्रोसेस ही है। और यहां पर ई ऑक्शन का प्रीमियम कम हुआ है, जिसकी वजह से बिजनेस जो है थोड़ा सा इंपैक्ट हुआ है। लेकिन इसका एक और तरीका है अंडरस्टैंड करने का कि अगर ई ऑक्शन का प्रीमियम कम हुआ है तो हो सकता है आने वाले टाइम में जो कोल का वॉल्यूम है वो बढ़े, क्योंकि अगर सस्ता कोयला मिलेगा तो जो दूसरी कंपनियां हैं वो हो सकता है इंपोर्ट करती हो या कुछ और तरीकों से कोयले का व्यवस्था करती हो, वो Coal india के पास ही डायरेक्ट ई ऑक्शन से कोल खरीद सकते हैं क्योंकि कोल के प्राइस कम हुए हैं। अब ये चीज को हमको आने वाले टाइम में देखना है। ई ऑक्शन प्रीमियम कम हुआ है और कम होने की उम्मीद है, लेकिन वॉल्यूम किस हिसाब से बढ़ते हैं ये हमको फिर आने वाला जो क्वार्टर टू क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में हमको पता चलेगा। नेक्स्ट है प्रोडक्शन का नंबर्स, जो कि हमने देखा अभी तक स्ट्रांग है और अप्रैल से जुलाई पिछले साल 207 मिलियन टन प्रोडक्शन किया था, इस बार आप देखेंगे 229 मिलियन टन प्रोडक्शन। तो प्रोडक्शन आप देखेंगे कि बढ़ा, बढ़ रहा है पिछले साल के कंपैरिजन में, बस Profit कम हुआ है, बट अगेन पिछले साल एक यूनिक साल भी था जहां पर कमोडिटी प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़े थे और उसकी वजह से एक अच्छा खासा Profit हुआ था, तो वो एक एबनॉर्मल साल था। नॉर्मल हम बोले तो यही प्राइस एक्चुअली में इसके आसपास ही प्राइस रहता है जब हम ई ऑक्शन की या फिर ग्लोबल लेवल में हम जब कोल की प्राइस की बात करते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा शॉकिंग या बहुत बड़ा नेगेटिव यहां पर हुआ है। अब मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं Coal india के वैल्यूएशन। जब, जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो कुछ 235 के पास शेयर प्राइस है। तो पहले प्राइस टू अर्निंग समझ लेते हैं। प्राइस टू अर्निंग देखेंगे 5.35 है। इसका मतलब क्या है, कंपनी अगर एक रुपया Profit करती है तो मार्केट 5.35 टाइम्स वैल्यूएशन देने के लिए रेडी है। तो मैं यहां अगर 5 इयर्स का डेटा अगर देखता हूं मीडियन पीई, तो 6.6 के आसपास में पी रेशियो है। अभी आप देखेंगे 5.5 है, तो वैल्यूएशन के हिसाब से थोड़ा सा हमको सस्ता देखने को मिल रहा है। प्राइस टू बुक भी अगर हम देखते हैं तो जैसे प्राइस टू बुक उनका मीडियन 3 के आसपास रहा है, ठीक है। अभी अगर आप लेटेस्ट का अगर प्राइस टू बुक देखेंगे तो कुछ 2.5 के आसपास में। तो वैल्यूएशन के दो पैरामीटर देखिए, बहुत सारे पैरामीटर होते हैं, दो इंपॉर्टेंट पैरामीटर में Coal india थोड़ा सा हमको सस्ता देखने को मिल रहा है। बाकी स्ट्रॉन्ग आरओसी और आरओई है ही, और ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। 0.08 जो डेट है बहुत ही कम या ना के बराबर ही डेट है जो हम यहां पर देख सकते हैं। तो ये कुछ वैल्यूएशन के आंकड़े हैं। लार्ज कैप की कंपनी है, 1.44 लाख करोड़ का मार्केट कैप है। तो वैल्यूएशन में थोड़ा सा कंफर्ट हमको बैठता है, लेकिन हमको दूसरी चीज भी देखनी है कि वैल्यूएशन 5 उतना ज्यादा नहीं है, लेकिन मार्केट फ्यूचर में कोयले को कहां देख रही है और वो बहुत हद तक वैल्यूएशन में भी रिफ्लेक्ट कर रहा है। इसीलिए जरूरी हो जाता है समझना कोल सेक्टर का फ्यूचर में क्या ग्रोथ हो सकता है। ये आईईएक्स इंडियन एनर्जी एक्सचेंज से मैं डेटा लाया हूं, जहां पर भारत में जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है किसकी, पावर की, और जो हम पावर की बात करते हैं वहां पर ही मैक्सिमम कोल का यूज होता है, ठीक है। तो 238 गीगावाट ये कैपेसिटी है अभी कोयले की, और कोल अगर टोटल हम देखें तो 56% जो इलेक्ट्रिसिटी आप सोच सकते हैं जो बनती है इंडिया में वो कोयले से बनती है, तो बहुत बड़ा यूजेज है। लेकिन चूंकि क्लीन एनर्जी ग्रीन एनर्जी एक बड़ी थीम है यहां पर, 2030 में इसका जो भूमिका है वो 32.7 परसेंट, थर्टी थ्री परसेंट हो जाएगा। मतलब आप ऐसा सोच सकते हैं मार्केट शेयर कौन गेन करेगा, यहां पर रिन्यूएबल एनर्जी, जब पूरी हम एनर्जी सेक्टर की बात करते हैं। लेकिन क्या कोयले का यूज कम होगा? उसका आंसर है ना। 238 गीगावाट है तो इसका जो जनरेशन जो रहेगा, इंस्टॉल्ड कैपेसिटी और थोड़ी बढ़ सकती है, 267 गीगावाट हो सकती है। लेकिन कितना बढ़ेगी, ये 1.7% के हिसाब से बढ़ेगी। तो ग्रोथ होगा इस सेक्टर का, लेकिन बहुत कम ग्रोथ होगा, 2% से भी कम में यहां पर ग्रोथ होगा। दूसरा आंकड़ा है, ये Coal india का ये आंकड़ा है, लास्ट डेढ़ दो साल पहले ये आंकड़ा वो लाए थे कि जैसे जैसे इलेक्ट्रिसिटी या पावर की डिमांड बढ़ेगी उससे कोल पर क्या फर्क पड़ सकता है। जैसे फाइनेंशियल ईयर 19 से 30 का उन्होंने स्टडी किया था, उन्होंने कहा कि अगर 6% पावर या इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड बढ़ती है तो कोयले की डिमांड एक्चुअली में 2% बढ़ेगी, और पावर की डिमांड और ज्यादा बढ़ती है, 8% बढ़ती है, तो कोयले की डिमांड 3.6% बढ़ेगी। तो देखिए हम अलग-अलग नंबर से हम जब अंडरस्टैंड हमको यही करने को मिल रहा है, Coal india का बिजनेस अभी अच्छा कर रहा है, स्ट्रांग कर रहा है, एक स्ट्रांग डिविडेंड स्टॉक भी है जिसके बारे में बात करने वाला हूं, लेकिन फ्यूचर में इसका ग्रोथ नेगेटिव नहीं होने वाला है या कम नहीं होने वाला है, लेकिन बहुत पॉजिटिव भी नहीं होने वाला है। क्योंकि अगर भारत की जीडीपी अगर 6-7% से ग्रो करती है तो कोयला कुछ 2-3% के आसपास ग्रो करेगा, इसको ध्यान में हमको रखना है। लेकिन Coal india की तरफ से कुछ डाइवर्सिफिकेशन की भी कोशिश हो रही है जो अभी एक्चुअली में बहुत हद तक, अ, मटेरियलाइज नहीं हुआ है। जैसे वो coal based fertiliser plant Talcher में उसकी बात कर रहे हैं, कोयला से केमिकल डाइवर्सिफिकेशन की वो बात कर रहे हैं, फिर natural gas based fertiliser plant Gorakhpur, Sindri और बरौनी में वहां पर वो काम कर रहे हैं उसके ऊपर, और नए जो बिजनेस मॉडल है फ्यूचर के, क्योंकि देखिए ये एक चीज तो है कि फ्यूचर में रिन्यूएबल एनर्जी आने वाली है, तो Coal india भी धीरे धीरे करके अपने आप को डाइवर्सिफाई भी कर रहा है, जैसे सोलार पर, फिर एल्यूमिनियम पर, फिर हाइड्रोजन पर। लेकिन ये बहुत ही नया है और डाइवर्सिफिकेशन के लिए आप ऐसा मान सकते हैं छोटे छोटे ये कदम वो उठा रहे हैं। बट अभी का मेन बिजनेस आप देखेंगे तो कोयला ही है, कोल ही है, और कोल पर ही टोटल बिजनेस डिपेंडेंट है। लेकिन आने वाले साल में कैसा सक्सेसफुल डाइवर्सिफिकेशन होता है वो की रहेगा देखने का। लेकिन Coal india की तरफ से डिविडेंड भी बम्पर आया है। इन्वेस्टर्स की बात करें, जैसे अभी जो फाइनेंशियल ईयर खत्म हुआ ट्वेंटी फोर रुपीज ट्वेंटी फाइव पैसे का डिविडेंड है, जो आप देखेंगे पिछले 5 फाइनेंशियल ईयर में सबसे अच्छा डिविडेंड है। और इसमें 4 रुपीस का फाइनल डिविडेंड तो अभी तक आया भी नहीं है। एक डिविडेंड आया था 15 रुपए का और दूसरा पांच रुपए पच्चीस पैसे का, वो आ चुका है, लेकिन 4 रुपीस का डिविडेंड अभी तक आया नहीं है। वो डिविडेंड एटीन्थ अगस्त को एक्स डिविडेंड डेट हो रही है, एजीएम ट्वेंटी थर्ड अगस्त को होगा और एजीएम के 30 डेज के अंदर में वो जो 4 रुपीस का जो डिविडेंड है जो इसके अंदर में इंक्लूडेड है, 24.25 में इंक्लूडेड है। तो ये मैं बात कर रहा हूं 4 रुपीस के डिविडेंड की। करंट प्राइस 235 के आसपास चल रहा है जब ये मैं वीडियो अभी बना रहा हूं, जब मैं Coal india की बात कर रहा हूं, तो 24.25 एक अच्छी डिविडेंड यील्ड भी कही जा सकती है, आराम से 10% से ऊपर की डिविडेंड यील्ड है। लेकिन पिछला साल एक बहुत हाई Profit भी हुआ था, उसको भी हमें आपको ध्यान में रखना चाहिए दोस्तों। ओवरऑल आप नंबर्स की बात करेंगे, जो एक्सपेक्टेशन है उसके हिसाब से एक अच्छे नतीजे यहां पर Coal india की तरफ से आए हैं, जहां पर प्रोडक्शन, ऑफ टेक सब कुछ यहां पर मजबूत है। ई ऑक्शन पर आने वाले क्वार्टर्स पर नजर रहेगी, क्योंकि ई ऑक्शन के प्रीमियम्स गिर रहे हैं, लेकिन कैसे ई ऑक्शन की तरफ से वॉल्यूम बढ़ते हैं, वो एक की मॉनिटरेबल आने वाले टाइम में रहने वाला है दोस्तों। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। लास्ट में आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी के बारे में मैं बात करूंगा, जहां पर एआई पावर्ड Multibagger Mastery के बारे में मैं लाइव क्लासेस लेने वाला हूं, जहां पर एआई टूल्स के ऊपर मैं फोकस करूंगा और एआई टूल्स की मदद से कैसे आप अपनी investing को मजबूत बना सकते हैं वहां फोकस रहेगा। टोटल 14 डेज फोकस्ड लर्निंग होने वाली है, जहां पर मैं 7 दिन लाइव क्लास आपके साथ लेने वाला हूं और ये क्लासेस हमारे early financial azadi के ऐप में होगी। मैंने लिंक को डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। 25 से ज्यादा लर्निंग रहेगी और इस डेडिकेटेड कोर्स के माध्यम से हम सीखेंगे स्टॉक और फंडामेंटल एनालिसिस। अगर आप बिगनर हैं और मार्केट में डायरेक्शन को खोज रहे हैं तो ये कोर्स आपको बहुत हेल्प कर सकता है। सेक्टर एनालिसिस को समझेंगे, क्वांटिटेटिव जैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट रेशियोज को जानेंगे, कंपनी रिपोर्ट की एनालिसिस हम कैसे कर सकते हैं, एआई टूल्स की मदद से कैसे और एनालिसिस आसान हमारे लिए हो सकती है, उन एआई टूल्स को मैं आपके साथ लाइव यहां पर डिस्कशन करने वाला हूं। क्वालिटेटिव एनालिसिस को हम समझेंगे, रेड फ्लैग्स को जानेंगे, कैसे आप अपना एक स्ट्रॉन्ग investing चेकलिस्ट आप बना सकें, उस पर हमारा यहां पर फोकस होने वाला है। रिकॉर्डेड सेशंस भी आपको यहां पर मिलेंगे। ये 7 लाइव क्लासेस के बाद इन सेशंस को आपके लिए लाइफ टाइम आपके लिए एक्सेस रहने वाला है। सेक्टर एनालिसिस का कोर्स है जिसकी कीमत 1000 रुपीज है, वो कोर्स आपको फ्री में यहां पर मिल रहा है। ऑलरेडी अगर आप इनरोल करते हैं तो ये कोर्स आप देख सकते हैं। फिर 50 से ज्यादा एआई प्रॉम्प्ट्स के बारे में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा और लाइव क्लासेस के समय में एआई को और ज्यादा हम डिस्कस करेंगे। बहुत सारे की मटेरियल्स जो मार्केट से रिलेटेड होते हैं उनको मैं आपके साथ शेयर करूंगा। दो एक्सेल शीट आपके साथ शेयर करूंगा जहां पर क्या इंपॉर्टेंट चीजें investing से जुड़ी हुई देखनी चाहिए, उसके अंदर सब डेटा है। और हर महीने डाउट क्लियरिंग सेशन भी जो भी लर्नर्स रहेंगे उनके लिए होने वाला है। अगर आप लाइफ में बिजी रहते हैं और investing पर बहुत टाइम नहीं दे पाते हैं और डायरेक्शन खोज रहे हैं तो इस कोर्स से आपको वैल्यू जरूर मिलेगी। हमारे पुराने कोर्सेस और मेरी जो लाइव क्लासेस से पहले भी हुई है, हमको बहुत अच्छे टेस्टिमोनियल्स भी मिले हैं दोस्तों, आप भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। मैं आपका वेट करूंगा 18 अगस्त को पहली लाइव क्लास में। सब्सक्राइब करके रखिएगा early financial azadi। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।